Hey guys, welcome back. तो ऑलमोस्ट दो साल बाद bitcoin ऑलमोस्ट अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक ही करने वाला था यूएस डॉलर के अंदर। ऑलमोस्ट 200-300 डॉलर जो है bitcoin की price शॉर्ट रह गई अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक करने के लिए। लेकिन ऐसा टाइम जहां पर बुलिश मार्केट फिर से यहां पर स्टार्ट हो गया, वहां पर अगर हम देखेंगे तो हमको Indian Exchanges, जहां पर india के अंदर अब ज़्यादा ऑप्शन नहीं है, स्पेशली अब से एफआईयू के नोटिस गए हैं फॉरेन एक्सचेंजेस को, जहां पर Indian Exchanges भी बोल रहे हैं कि आके आप हमारे Indian Exchanges यूज करिए, वैसे बुल मार्केट के अंदर कोलैप्स कर रहे हैं, जहां पर प्राइजेस टोकन की बहुत डिफरेंट है, एट टाइम्स बैलेंसेस शो नहीं हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। तो उन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे, साथ में ये भी बात करेंगे, बहुत सारे लोग ये पूछ रहे हैं कि क्या करेक्शन आ सकता है, हमको बाय करना चाहिए नहीं करना चाहिए, तो सबका आइडिया आपको मैं दूंगा। सबसे पहले अगर हम चार्ट्स पे चलते हैं तो ये देखो, what a beautiful chart. इतने टाइम बाद, दो साल के वनवास के बाद फाइनली bitcoin की price ऑलमोस्ट 69,000 डॉलर से 200-300 डॉलर्स यहाँ पर शॉर्ट थी, एंड अब थोड़ा सा करेक्शन जो है हमको price के अंदर देखने को मिला है। एंड यहाँ पर एक की क्वेश्चन जो काफी लोगों का पूछना है कि ये है कि अगर हम bitcoin हाल्विंग देखेंगे, वो bitcoin हाल्विंग ऑलमोस्ट यहाँ पर 50 डेज के अंदर आने वाली है, एक महीना डेढ़ महीना आप मान लीजिए, तो उससे पहले क्या हमको bitcoin की price के अंदर करेक्शन देखने को मिल सकता है? जहां तक करेक्शन की बात है तो डेफिनेटली बुल मार्केट के अंदर price में करेक्शन आएंगे। जब bitcoin एक दिन के अंदर टेन थाउजेंड डॉलर की कैंडल बना सकता है तो यहाँ पर चार पांच हजार डॉलर का करेक्शन भी ले सकता है, और वो चीज हमको आने वाले दिनों में देखने को मिलेगी। ये bitcoin की हिस्ट्री जो है अगर आप देखेंगे आपको उसी में दिख जाएगा। जब भी bitcoin के अंदर बुल मार्केट आया है और bitcoin की price यहाँ पर राइज करी है, हमको 20, 30, 40% करेक्शन जो है टाइम टू टाइम यहाँ पर बार बार देखने को मिले। ये हर बुल साइकिल के अंदर है, आप देख सकते हैं। ये मैं ड्रॉ कर रहा हूं आपके सामने, आप खुद एग्जाम्पल देख लीजिए। It is not something जो मैं ऐसे ही बोल रहा हूं, ये आपके सामने मैं एग्जाम्पल शो कर रहा हूं ताकि आप भी इस चीज को लेकर प्रिपेयर्ड रहें कि कल को अगर bitcoin की price 20-30% नीचे ड्रॉप भी करते ही है तो वो नॉर्मल है यहाँ पर, जो इवेंचुअली यहाँ पर होगा। तो आप ये एग्जाम्पल देख सकते हैं, हमको प्रीवियस बुल मार्केट के अंदर भी price ऊपर गई है लेकिन करेक्शन भी हमको देखने को मिले हैं। तो यहाँ पर भी price जब ऊपर जाती है तो करेक्शन डेफिनेटली देखने को मिलेंगे, लेकिन वो हेल्दी करेक्शन होंगे और नेक्स्ट जो रैली है उसके नेक्स्ट टेन थाउजेंड डॉलर्स की जो कैंडल है ऊपर की बनने की, उसके लिए प्रिपरेशन यहाँ पर बनेगी। तो यहाँ पर भी नो डाउट करेक्शन आने में आ सकते हैं, लेकिन that doesn't mean कि वो रैली एंड होने वाली है और यहाँ पर बेयर मार्केट फिर से स्टार्ट होने वाला है। एंड उसका एक बहुत बड़ा रीजन ये जो पिछले कुछ टाइम से मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, bitcoin की हिस्ट्री में सिर्फ चार साल में एक बार ये इवेंट आता है जो बहुत अच्छा टाइम रहता है यहाँ पर, और वो है bitcoin हाल्विंग का, जो यहाँ पर अप्रॉक्सीमेटली 50 डेज के अंदर यहाँ पर आने वाली है। एंड इसी कारण से एक जो की फैक्टर जो मैं फिर से यहाँ पर शेयर करूंगा, जो इतने टाइम से मैं बोल रहा हूँ, जो ध्यान रखने का है कि अभी bitcoin को बाय करें कि नहीं करें, अभी सबसे बेस्ट टाइम है। अगर आपको डीसीए करना है, कोई भी चीज़ करना है, अभी भी अगर आपने बाय नहीं किया है इतने टाइम बाद भी अगर आपने बाय नहीं किया है तो अभी भी इट्स नॉट टू लेट, आप प्लान कर सकते हो। क्योंकि एक मेन इंपॉर्टेंट चीज किसी भी एसेट की होती है कि उसकी प्रोडक्शन कॉस्ट क्या है, एंड वही प्रोडक्शन कॉस्ट जो उसको लेके हमने एक वीडियो बनाया था टू एक्सप्लेन कैसे यहाँ पर bitcoin, एक bitcoin प्रोड्यूस करने की जो कॉस्ट है अभी कितनी है, वो वो है बीस हजार डॉलर से तीस हजार dollar depending on hash rate. अगर हैश रेट कम होती है तो पहले वो कम भी थी, लेकिन धीरे धीरे हैश रेट जैसे बढ़ी तो वो अब twenty two thirty thousand dollar हो गई। अब यहीं पर bitcoin की हाविंग आने वाली है एक महीने के अंदर, डेढ़ महीने के अंदर, तो यहाँ पर वो जो प्रोडक्शन कॉस्ट है वो डबल हो जाएगी। क्यों? क्योंकि bitcoin के जो रिवॉर्ड मिलते हैं यहाँ पर माइनस को, वो आधे में कट हो जाएंगे। तो वहीं पर अभी जो एक bitcoin प्रोड्यूस करने की कॉस्ट पड़ती है twenty two thirty thousand dollar, वो बन जाएगी forty to sixty thousand dollars. और ये जो कॉस्ट है ये हर माइनर के लिए नहीं है, ये सबसे बेस्ट एफिशिएंट माइनर जिनके बड़े फार्म्स हैं, सस्ती मशीन्स उनके पास है, सब्सिडी में इलेक्ट्रिसिटी उनके लिए। बाकी लोगों के लिए तो ये price और ज़्यादा होगी, सेवेंटी एट्टी थाउजेंड डॉलर्स भी हो सकती है। तो इस price, ये price निकालने का रीजन क्या था? ये price निकालने का रीजन ये था कि अगर हमको एनालाइज करना है कि कौन सी price इंपॉर्टेंट रहेगी bitcoin के लिए हाविंग के बाद, तो हमको देखना है एक bitcoin प्रोड्यूस करने की कॉस्ट क्या बनती है, और वो है फोर्टी टू सिक्सटी। तो इससे ये क्लियर बन जाता है कि मतलब मैक्सिमम जो पेन पॉइंट है, एक price जिसके नीचे ज्यादा लंबे टाइम तक bitcoin की price रह नहीं सकती, वो है forty to sixty thousand dollars. And वही आप देख सकते हैं अभी हाविंग आने से पहले bitcoin की price यहाँ पर सिक्सटी सिक्स थाउजेंड डॉलर्स आ गई है। जो अगर आप देखेंगे एफिशिएंट माइनर्स की जो कॉस्ट है फोर्टी टू सिक्सटी, उससे सिर्फ सिक्स थाउजेंड डॉलर्स ऊपर यहाँ पर है। इसी कारण से ये कॉस्ट जो मैंने यहाँ पर निकाली थी। एंड I hope इसको देखने के बाद you understand अभी भी जो टाइम है यहाँ पर if you see correction you can plan, because 2025 के अंदर bitcoin की price जो है वो one hundred thirty forty thousand dollar जो है, जो बहुत ही मेरा कंजर्वेटिव हमेशा टारगेट रहता है, उतनी तो पहुंचेगी, उससे ऊपर चला है तो बहुत बात जो है अलग यहाँ पर होगी। और अभी जो ये price मूवमेंट आया है यहाँ पर अभी bitcoin हाविंग हुई भी नहीं है और फेडरल रिजर्व जो इंटरेस्ट रेट रिड्यूस करेंगे जो प्रॉब्ली इस साल के एंड तक यहाँ पर स्टार्ट हो जाना चाहिए, वो भी चीज़ यहाँ पर नहीं हुई है जिससे मनी और मार्केट के अंदर आएगा। एंड अभी तो चीज़ें स्टार्ट हुई हैं जहाँ पर लोग देखना चालू करेंगे, फोमो स्टार्ट होगा तो अलग तरीके से करेगा। तो अभी तो रैली जो है एक्चुअली स्टार्ट हुई नहीं है, अभी आगे हमको देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर जो भी करेक्शन वगैरह आता है, and as I say guys, trend is your friend. जब यहाँ पर बुल मार्केट था, लोग बुल मार्केट को लेके इतने ज़्यादा यूज टू हो गए थे कि बेयर मार्केट में वो अंडरस्टैंड ही नहीं कर पाए। लेकिन जब बेयर मार्केट में दो साल लोगों ने स्पेंड किए तो अब उनका माइंडसेट ये बन गया है कि बेयर मार्केट में है तो बुल मार्केट के अकॉर्डिंग एडजस्ट ही नहीं कर पाते। बुल मार्केट आ जाता है, वो मेंटेलिटी थिंकिंग वही बेयर मार्केट वाली रहती है। तो अब यहाँ पर रिसेंटली हम बेयर मार्केट से बाहर निकल रहे हैं। थिंकिंग बेयर मार्केट वाली मत रखना, क्योंकि यहाँ पर अभी बुल मार्केट का ट्रेंड है एंड वहां पर बेयर मार्केट वाली थिंकिंग रखी तो रेक्ट हो जाओगे।
ठीक है, तो उस अकॉर्डिंग यहाँ पर प्लानिंग करना, वो वाली थिंकिंग जो चेंज करो। अभी बुल मार्केट में बुल मार्केट वाली रखो, जब बेयर मार्केट आएगा तो चेंज कर लेना उसको, ठीक है, नहीं तो बहुत सारी चीजें जो है यहाँ पर आप मिस आउट कर जाओगे। तो अभी भी अगर bitcoin बाय करना है forty to sixty thousand dollars ये होने वाली है माइनिंग कॉस्ट एक bitcoin की आफ्टर हार्विंग। तो उसी अकॉर्डिंग आप प्लान जो है कर सकते हैं। This price is nothing, correction definitely आएंगे, 20-30% करेक्शन आएंगे। जैसे अभी अगर करेक्शन का लेवल हुआ भी, ऑल दो bitcoin की price काफी फास्ट पेस में रिकवर कर रही है। जैसे अभी भी अगर आप देखोगे bitcoin की price ऑलमोस्ट यहाँ पर सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स तक गिर के आ गई थी, which was like I think five percent या सिक्स परसेंट करेक्शन, एंड उसके बाद फिर से यहाँ पर हम सिक्सटी सेवन को टेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन ओवरऑल यहाँ पर जो, जो bitcoin की price है अभी यहाँ पर करेक्शन आते भी हैं तो वहां पर अगर आपको देखना है सपोर्ट वाइज एक लेवल, तो 58 टू 59 का आप मान लीजिए वो वाला एक लेवल रहेगा जो in short term support wise यहाँ पर जाता है। लेकिन मोर ओवर यहाँ पर जो लॉन्ग टर्म परस्पेक्टिव से चीज़ों को देखना इंपॉर्टेंट है, जो अभी आप यहाँ पर प्लान कर दीजिए। तो अभी अगर आपकी थिंकिंग बेयर मार्केट वाली है, please try to change it, क्योंकि अगर आप चेंज नहीं करोगे बहुत सारी चीज़ों पे आप मिस आउट कर जाओगे। और अभी भी अगर आपको मार्केट में दिख रहा है कि यार ऑल्ट्स इतने पंप हो गए, bitcoin ऐसा पहुंच गया, इतना मिस कर दिया, अभी कुछ हुआ ही नहीं है। ये ट्रेलर है छोटा सा जो अभी स्टार्ट हुआ है। अभी ट्रेलर जो है तब स्टार्ट होगा जब नया बैच आना स्टार्ट होगा, जो फोमो किक इन करेगा, सारे न्यूज चैनल पे crypto की बात होने लग जाएगी, आपके आस पड़ोसी सबके सब धीरे धीरे उसके बारे में बात करने लग जाएंगे। तो अभी वो चीज़ें स्टार्ट हो रही है, लेकिन उससे पहले twenty thirty forty percent correction जो है वो भी आएंगे। जैसे मैंने बताया, जब एक दिन में दस हज़ार डॉलर की कैंडल बन सकती है तो एक दिन में चार पाँच हज़ार डॉलर का डंप भी एकदम से हमको देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो I hope उससे आपके जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर आंसर हो गए हैं। लेकिन अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर हम मूव करते हैं कि ऐसा मार्केट जहां पर मतलब everybody is trading making money, कुछ बाय वाय करना है तो यार फटाफट एक्सचेंज ऐसे नीचे स्मूथ वर्क करें। अब ऐसी अगर हम वहां पर देखेंगे तो multiple exchanges they went down. अगर आप देखेंगे india के अंदर बहुत सारे Indian Exchanges हैं जहां पर लोग रिपोर्ट कर रहे हैं मेरे को कि बहुत सारे स्क्रीनशॉट शेयर करें कि यहाँ पर एक्चुअल जो price है टोकन की उसमें भी बहुत बड़ा डिफरेंस आ रहा है। जैसे ये एक टोकन ये है जिसकी price Binance के ऊपर 3.2 है, Indian Exchange पे अगर आप देखेंगे 6.8 डॉलर्स के अराउंड यहाँ पर चल रही है। काफी एक्सचेंजेस ये हैं जिनके ऊपर बैलेंसेस शो नहीं कर रहे हैं, पेजेस यहाँ पर लोड नहीं हो रहे हैं। तो इसके अलग अलग एग्जाम्पल है जो काफी लोगों ने यहाँ पर शेयर करे हैं। अगर आप देखेंगे price डिफरेंस एकदम से बहुत ज्यादा, इतने एक्चुअल में टोकन price डंप भी नहीं हुए, लेकिन यहाँ पर डंप हो गए। जो एक्सचेंजेस का बोलना है वो लिक्विडिटी प्रॉब्लम के कारण है आईआरआर पेयर के अंदर, लेकिन you can see ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल है जो लोगों ने यहाँ पर शेयर किए हैं। ऑल्दो सिर्फ Indian Exchanges नहीं है, फॉरेन में अगर आप देखेंगे कॉइन बेस है, फॉरेन बोल रहा हूँ, इंटरनेशनल एक्सचेंज में कॉइन बेस है जहां पर भी कल रात को ये प्रॉब्लम हमको देखने को मिली थी। लेकिन ऐसा टाइम जहां पर मार्केट इतना बुलिश मूव कर रहा है, Indian Exchange अगर ऐसे क्रैश होने लग जाए तो लोग कैसे मतलब ट्रेड करेंगे, किस तरह से यूज करेंगे? क्योंकि एफआईयू के नोटिस के बाद फॉरेन एक्सचेंजेस के अंदर बहुत सारे लोग धीरे धीरे मूव कर रहे हैं Indian Exchanges के ऊपर और यूज करने का सोच भी रहे हैं। लेकिन जब तक ऐसी सर्विस रहेगी, मतलब अभी तो कुछ हुआ भी नहीं है, अभी तो कुछ वॉल्यूम आया भी नहीं है, इन चीज़ों को लेके पहले से स्केल अप क्यों नहीं करा गया, ताकि अगर ये चीज़ें होती हैं तो they are able to adjust it, they are able to manage it. क्योंकि यहाँ पर जब भी ये एक्सचेंजेस डाउन होते हैं या कुछ भी प्रॉब्लम आती है, आप सोचिए आप कुछ बाय करने जा रहे हैं, कितने लोग होंगे उनको डिफरेंसेस के बारे में कुछ पता ही नहीं होगा, वो बाय भी कर ले रहे होंगे डबल price के ऊपर, या अगर कुछ ट्रेड भी ले रहा होंगे तो एकदम से एक्सचेंज डाउन हो जाएगा। और ऑलमोस्ट सारे एक्सचेंजेस के बारे में लोगों ने यहाँ पर कंप्लेन करी है। तो ये एक बहुत बड़ी नीड है इंडिया के अंदर। अगर Indian Exchanges चाहते हैं कि फॉरेन एक्सचेंजेस से लोग मूव करके Indian Exchanges को यूज करें, Indian Exchanges को सपोर्ट करें, तो ये चीज़ें फिक्स करनी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब तक ये चीज़ें फिक्स नहीं होंगी तो लोग कैसे मूव करेंगे, कैसे यूज़ करेंगे, अगर यूज़ भी करेंगे तो कितनी प्रॉब्लम यहाँ पर आएगी। तो होपफुली आई होप आने वाले टाइम पे Indian Exchanges इन चीज़ों को फिक्स करें और रियलाइज करें और लाइटली नहीं लें, क्योंकि अगर लेंगे तो it's not gonna be good for them. अगर वो चाहते हैं कि इंडियन यूजर्स Indian Exchanges को यूज करें तो आपको सर्विसेज भी उस तरह से देनी पड़ेंगी। टैक्स वाली चीज़ें तो अलग यहाँ पर हो जाती हैं, लेकिन बेसिक जो चीज़ें हैं जो सपोर्ट यहाँ पर होना चाहिए आप वो भी नहीं दे पा रहे हो। आप कैसे कंपीट करोगे Binance के साथ, आप कैसे कंपीट करोगे बाकी इंटरनेशनल एक्सचेंजेस के साथ जब इस तरह की सर्विस यहाँ पर देगी। तो वो भी एक बहुत बड़ी चीज़ है जो यहाँ पर करना चाहिए। एंड इस चीज़ को लेके do you agree और नॉट आप बताना। एंड कमेंट्स में डाल के I also wanted to ask you guys, comments में डाल के आप ये बताओ कौन सा एक्सचेंज आपने यूज किया और उसके अंदर क्या प्रॉब्लम आई, आप नीचे कमेंट्स में डालना ताकि हम उसको देखेंगे एंड आने वाले टाइम पे we'll cover and also try कि इन सारे एक्सचेंजेस को बोलें कि ये ये प्रॉब्लम आपकी तरफ से है, आप इनको फिक्स करो, ताकि ये जो प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि ठीक है प्रॉब्लम आ रही है दैट्स देयर, लेकिन जो लोग ट्रेड कर रहे हैं उनके साथ कितनी गड़बड़ हो सकती है। किसी ने अगर हाई पे बाय कर लिया, किसी ने कुछ बाय कर रखा है, वो सेल करने की कोशिश कर रहा है, एक्सचेंज ही डाउन हो गया, वो कर ही नहीं पाया, जब तक देख रहा है तब तक price ही चेंज हो गई, क्या करेगा वो? तो वहां पर एक ये बहुत बड़ा कंसर्न बन जाता है। And as a community focus channel हमारा हमेशा काम ये है कि आप लोगों के लिए आवाज़ उठाना। तो अगर ऐसी चीज़ें आपके साथ भी हुई है, कौन से एक्सचेंज में क्या हुआ है पर्टिकुलरली आप बताना एंड शेयर करना ताकि उनकी तरफ हम ये पहुंचाएं। एंड बहुत बड़ा एक ये लेसन भी है Indian Exchanges के लिए कि अभी भी अपने सर्वर्स को अपग्रेड वगैरह नहीं करा है। वी अंडरस्टैंड बेयर मार्केट के अकॉर्डिंग नहीं किया होगा, लेकिन अभी टाइम आ गया जहां पर अगर आप चाहते हो एक्चुअली में आना, I know it's not easy, मतलब हमारे लिए बोलना आसान होता है चैनल के ऊपर, लेकिन अगर आप चाहते हो लोगों को सपोर्ट करना कि वो आके आपके एक्सचेंज को यूज करें तो वैसी सर्विसेज देनी भी जरूरी है। आपका एक्सचेंज भी तो उस लेवल का होना चाहिए ना, अगर नहीं होगा तो फिर लोग क्यों यूज करेंगे? लोग फॉरेन एक्सचेंज को इसी कारण से तो यूज करते हैं, तो वो भी करना बहुत ज्यादा यहाँ पर जरूरी है। ठीक है गाइस, तो आज की वीडियो में ओवरऑल यही। एंड ऑल्ट्स को लेके भी I know बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन है, डोंट वरी, ऑल्ट्स, ऑल्ट्स में अभी कुछ नहीं हुआ। I am telling you, alts जितने भी मूव करें अभी सारे ऑल्ट्स ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे seven to eight x rise करने का पोटेंशियल यहाँ पर रखते हैं। सारे नहीं, लेकिन ऑलमोस्ट जब अभी मार्केट स्टार्ट होगा, अभी तो नया जो रिटेलर्स है वो आए नहीं है, नया बैच जो है वो तो आया नहीं, उनकी भर्ती अभी प्री सिलेक्शन हो रहा है अभी तो, तो अभी तो लोग यहाँ पर आएंगे, तो उसको लेके भी हमको और राइज जो है देखने को मिलेगा। लेकिन ऑल्ट्स को लेके as I always say, right time पे एंट्री, राइट टाइम पे एग्जिट इंपॉर्टेंट है। और अभी जो टाइम है बहुत सही टाइम है जहां पर अगर आप चेंज चीजें प्लान करना चाहते हो, you plan it, we'll be there with you, बहुत सारे वीडियोस वगैरह लेके आएंगे, लेकिन क्लेवर तरीके से, छोटी छोटी मिस्टेक्स मत करने लग जाना जो आपने जो पहले करी है वो ही फिर से रिपीट मत कर करने लग जाना जो लास्ट मार्केट में आपने किया था, ठीक है? क्योंकि गलती से सीखना इंपॉर्टेंट है, अगर सीखा नहीं तो फिर भाई पोर्टफोलियो का राम राम सत्य यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है गाइस, तो उसको भी लेके काफी सारे वीडियोस वगैरह जो है will bring. I want to give you an update कि अभी थोड़ी सी price डंप कर गई तो काफी लोगों के क्वेश्चन है पैनिक, अभी टाइम नहीं है वो पैनिक करने का। 20, 30, 40% करेक्शन आएंगे, लेकिन वो अपॉर्चुनिटी होगी और उस अपॉर्चुनिटी में प्लान करो अपना bitcoin और स्टैक करने की कोशिश करो। एंड अगर ट्रेड करते हो ऑल्ट्स के अंदर तो वहां पर भी अपनी पोजीशंस वगैरह आप प्लान कर सकते हो। और अभी ये टाइम है, दो साल का पीरियड तो रहेगा जहां पर अच्छी अपॉर्चुनिटी है, लेकिन प्लान it right, अगर सही तरीके से प्लान करोगे बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है और एक ही अपॉर्चुनिटी आपको चाहिए होगी, ठीक है। तो गाइस आज के वीडियो में ओवरऑल यही update. If you like these videos do like, do subscribe, and if you agree with my points about Indian exchanges तो लाइक का बटन जरूर दबाना। कमेंट्स में भी डाल के बताना क्या प्रॉब्लम आपके साथ आई है, क्या चीज आपने फेस करी, और एक्सचेंज का नाम लेके बताओ कौन सा एक्सचेंज यूज किया, किसमें क्या हुआ, सारी चीजें आप शेयर करो ताकि आइडिया मिले कौन से एक्सचेंज पे क्या हो रहा है। सब तो बोलते ही हैं हम बेस्ट हैं, हम अच्छा कर रहे हैं, हम ये कर रहे हैं, तो नीचे डालो ताकि पता चले ना कितनी असलियत यहाँ पर है, ठीक है। तो गाइस आज के वीडियो में इतना ही, बाकी मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and take care, see you guys, bye bye.